हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप सभी बच्चों। आज जो है मैं नंबर सिस्टम के जो क्वेश्चन है बहुत ही महत्वपूर्ण, जो कि आपके एग्जाम में आने की पूरी संभावना है, ऐसे क्वेश्चन को मैं चैप्टर वाइज आप सभी के लिए करा रहा हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए आइए पहले वाले क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं कि पहले वाले क्वेश्चन में क्या दिया गया है और कैसे इसको सॉल्व करना है। मेरे साथ साथ आप भी, यदि आपको ये आंसर आ रहे होंगे इस क्वेश्चन का जो भी मैं कराने वाला हूँ, तो उसका आंसर आप कमेंट्स बॉक्स में दे दीजिएगा, ठीक है, ताकि मैं उसको भी देख लूँगा कि आपने कितना क्वेश्चन अपना स्कोर बनाया है, ठीक है। चलिए पहला जो क्वेश्चन है बच्चों, यहाँ पर देखिए आपकी स्क्रीन पर आ गया है। यहाँ पर देखिए लिखा गया है अंक एक छः में से किन्हीं दो अंकों को कितनी बार प्रयोग में लाकर बनने वाली पांच अंकों वाली छोटी से छोटी संख्या कौन सी है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं, यहाँ पर फाइव भी रहेगा, ठीक है, छूट गया है बच्चों, याद रखिएगा, ठीक है। फाइव वन और सिक्स याद रखिएगा, यहाँ पे फाइव वन सिक्स होगा। अंक फाइव वन सिक्स में से किन्हीं दो संख्याओं को कितनी बार प्रयोग में लाकर बनने वाली पांच अंकों की छोटी से छोटी संख्या कौन सी होगी, आपको इसमें से बताना है। तो बच्चों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका सी वाला, ठीक है बच्चों, सी वाला आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये वाला ग्यारह हज़ार पाँच सौ छप्पन, ठीक है ना, क्योंकि यही सबसे छोटा दिखाई दे रहा है, बाकी सब तो क्या है बच्चों, देखिए सभी बाकी तो बड़े हैं, ठीक है ना, पाँच एक और छः, ठीक है ना, इन्हीं अंकों का प्रयोग करके हमें पांच अंकों की संख्या बनानी है जो कि क्या हो, छोटी से छोटी हो, आप याद रखिएगा बच्चों, ठीक। अगला है बच्चों जो हम लोगों का क्वेश्चन वो यहाँ पे दे दिया गया है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, विभिन्न अंकों का प्रयोग चार अंकीय
है अग्रवाल एग्जाम कार्ड की, जो कि काफ़ी बेस्ट बुक है और ये बुक के अंदर आपको तीनों विषय का मिल जाएगा, जैसे मानसिक योग्यता परीक्षण, अंकगणित परीक्षण और भाषा परीक्षण, ठीक है बच्चों। और ये कंप्लीट स्टडी गाइड बुक है। इस बुक को लेने के बाद आपको कोई अन्य बुक नहीं लेना पड़ेगा, इसी से आपकी तैयारी जो है बहुत बढ़िया हो जाएगा, क्योंकि बच्चों इसमें चैप्टर वाइज सब कुछ अच्छे से मेंशन कर दिया गया है। तो देर किस बात की, फटाफट जाइए बच्चों वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर मैं लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप परचेज कर लीजिएगा। और यदि आप इसको इंग्लिश मीडियम में भी मंगाना चाहते हैं तो ये इंग्लिश मीडियम में मिल जाएगा और हिंदी मीडियम में तो उपलब्ध है ही बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सबसे ज़रूरी चीज़ अट्ठाईस सौ से भी ज़्यादा प्रश्न इसमें दे दिया गया है, प्रैक्टिस सेट भी दे दिया गया है। तो फटाफट जाइए मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से इसको परचेज कर लीजिएगा। और यहाँ पर Amazon फ्लिपकार्ट से भी इस बुक को आप आराम से मंगा सकते हैं बच्चों।
सबसे छोटी संख्या जिसमें नौ दहाई के स्थान पर हो। अब यहाँ पर देखिए बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन दिया गया है बच्चों। यहाँ पे सबसे ज़रूरी चीज़ आपको याद रखना है, यहाँ पे कहा गया है कि विभिन्न अंकों का प्रयोग मतलब कि आपको करना है, चार अंक का बनाना है छोटी से छोटी संख्या जिसमें से दहाई अंक आपका नौ होना चाहिए, ठीक है। तो आपको पता ही है, इसको हम बोलते हैं इकाई, ठीक है ना। ये हो गया आपका दहाई, ठीक, और ये हो गया सैकड़ा, और ये हो गया आपका हज़ार, ठीक है बच्चों। ये प्लेस होता है। तो यही बोल रहा है क्वेश्चन में कि चार अंकों की सबसे छोटी छोटी संख्या बनाना है और जिसमें से नौ जो है दहाई अंक पर होना चाहिए, यानी कि इस वाले प्लेस पे नौ होना चाहिए। तो सबसे छोटी संख्या क्या हो जाएगा बच्चों, एक हज़ार बानवे हो जाएगा। यहाँ पर देखिए इकाई के स्थान पर दो हो गया, दहाई के स्थान पर नौ हो गया, एक हज़ार बानवे, ये हमारा आंसर हो जाएगा। सही answer B is the right answer बच्चों, ठीक है। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला जो क्वेश्चन है ये देखिए, श्रेणी के भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। यहाँ पर देखिए दिया गया है नौ, तेरह, सत्रह, इक्कीस, पच्चीस डॉट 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 में अगली संख्या क्या होगी। ये देखिए श्रेणी के भी आपको क्वेश्चन दे दिए जाते हैं जिसे हम सीरीज बोलते हैं। तो यहाँ पर आपको बताना है कि अगला नंबर कौन सा आएगा, ठीक है बच्चों। तो इसमें क्या हो रहा है बच्चों, हम देखिए नौ के बाद तेरह हो जा रहा है बच्चों, ठीक है, ध्यान से इसको देखिएगा। नौ के बाद यह तेरह हो जा रहा है, तेरह के बाद यह सत्रह हो जा रहा है, सत्रह के बाद इक्कीस हो जा रहा है। तो आप देख रहे हैं नौ में चार हम जोड़ेंगे तो तेरह हो जाएगा, ठीक है ना। तेरह में चार हम जोड़ेंगे तो सत्रह हो जाएगा, सत्रह में चार जोड़ेंगे तो इक्कीस हो जाएगा, यानी कि सभी में प्लस फोर हो रहे हैं, ठीक है। सभी में कितने हो रहे हैं, प्लस फोर। तो पच्चीस ये लास्ट है, तो पच्चीस में भी हम प्लस फोर कर देंगे तो कितना आ जाएगा, उनतीस आ जाएगा। तो हम लोग का सही आंसर कौन सा हो जाएगा बच्चों, सी वाला सही हो जाएगा। ओके, अब देखिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे बच्चों। यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन दे दिया गया है ये बहुत ही आसान है। यहाँ पर देखिए लिखा है छिहत्तर हजार छिहत्तर को, ठीक है बच्चों, छिहत्तर हजार छिहत्तर को तेरह से भाग देने पर भागफल कितना प्राप्त होगा। तो ये है आपका छिहत्तर हजार छिहत्तर है बच्चों, ठीक है ना। अब इसको हम लोग तेरह से डिवाइड कर देंगे। तो इस तरीके से जब हम डिवाइड करेंगे बच्चों तो जो हमारा सही आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा, पाँच हज़ार आठ सौ बावन आ जाएगा, ठीक है। आप भाग दे के देख लीजिएगा, ये आपका बी वाला सही हो जाएगा बच्चों, ये आप याद रखिएगा, बी वाला आपका सही हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे बच्चों। दिया है यहाँ पे, निम्न में से किन संख्याओं के बीच में केवल एक ही अभाज्य संख्या है। ये देखिए ए बी सी डी कुछ इस प्रकार से ऑप्शन दिया गया है और इसमें कहा गया है कि इनमें से वो कौन सी दो संख्या हैं जिनके बीच में केवल एक ही अभाज्य संख्या है। एक ही क्या है बच्चों, अभाज्य संख्या है। वो 40 और 50 के बीच में आएगा या फिर साठ से 70 के बीच में आएगा, ये 80 से 90 के बीच में आएगा या फिर 90 से 100 के बीच में आएगा। वही हमें बताना है उन दो संख्याओं को जिनके बीच केवल एक ही अभाज्य संख्या आएगा बच्चों। ठीक है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है डी वाला सही हो जाएगा बच्चों। क्या करेंगे आप, डी वाला आपको ध्यान रखना है। 90 से 100 के बीच में बच्चों एक ही अभाज्य संख्या आती है, वो आपका हो जाएगा कौन सा है, वो है आपका तिरानवे। ठीक है बच्चों, तो आप याद रखिएगा। तो आई होप कि ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा बच्चों। फिर भी कुछ भी सवाल पूछना होगा वीडियो से रिलेटेड तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू एंड जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों।